Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो कि आपने खाई तो बहुत शादियों में होगी लेकिन बनाई कभी नहीं होगी, और ये रेसिपी आपको कहीं यूट्यूब में नहीं मिलेगी। तो इसके लिए हमें चाहिए बोनलेस चिकन, और उसमें हम डाल देंगे तीन नींबू। अगर आपके पास बड़े बड़े नींबू हैं तो आप दो नींबू डालिएगा, मेरे पास छोटे थे तो मैंने तीन डाले हैं। उसके बाद हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच भरकर। उसके बाद आधा चम्मच सोया सॉस, और उसके बाद लाल चटनी, शेज़वान चटनी हो या मोमो की चटनी हो तो बहुत अच्छा है। ये मैंने मोमो की चटनी बनाई थी तो मैं ये डाल रही हूँ। आपके पास अगर घर में पिसी हुई लाल मिर्च है, पिसी हुई चटनी है तो आप वो डालिएगा चार चम्मच। मैंने नमक डाला है और मैंने चार चम्मच भर के कॉर्नफ्लावर डाला है। अब हम इसको एक मिक्स सा दे देंगे थोड़ा सा। उसके बाद हम इसमें एक अंडा लेंगे। अंडे के अंदर हम थोड़ा सा दूध डालेंगे। दूध हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि अंडे की स्मेल जो है वो निकल जाए। अभी आधा अंडा तो हम इसमें डाल देंगे और आधा अंडा हम इसका बाद में यूज़ करेंगे। ये दे देखिए मैंने इसको अच्छा सा मिक्स दे दिया। इसको हम मैरिनेट करने के लिए रखेंगे आधे घंटे के लिए। और ये मैंने आधा अंडा बचा लिया था। ये देखिए हमारी कुल्फ़ी कुछ इस तरीके से रेडी होकर आएगी। आइए मैं आपको ये बनाना भी सिखाती हूँ। ये कुल्फ़ी की जो स्टिक आती हैं ये आपको हर जगह मिल जाएंगी, कुल्फ़ी वाले की मिल जाएंगी, आप उससे लीजिएगा, वो फ्री में दे देगा आपको तीन चार, या फिर कि, किसी भी शॉप से आप मंगा लीजिएगा। आपके पास अगर ऊपर से थोड़ी शार्प वाली स्टिक हो तो बहुत अच्छा है, जैसे टूथपिक की आती है वो बड़ी वाली स्टिक, टिक्के वाली बहुत अच्छा है। मेरे पास वो नहीं थी तो मैंने कुल्फ़ी वाले से ली। तो आप क्या कीजिएगा, इसमें ऊपर का थोड़ा सा पार्ट काट के और उसको कट कर लीजिएगा ताकि ऊपर का जो पार्ट हो और जब हम इसके अंदर पीसेस डालें तो ये थोड़ा शार्प रहे, पीसेस स्मूथली अंदर चले जाएं। तो ये देखिए मैंने ये काट दी है आगे आगे से, पीछे से मत काटिएगा वरना जब हम आगे चिकन का लोड ज़्यादा होगा और पीछे भी पतली डंडी होगी तो वो डंडी टूट जाएगी, संभाल नहीं पाएगी वज़न। तो हम इसमें एक एक पीसेस ऐसे थोड़ा सा प्रेशर लगा के हम डालेंगे, ऐसे अंदर की तरफ हम इसको डालते रहेंगे। आपको ये रेसिपी किसी यूट्यूबर के पास नहीं मिलेगी, आप किसी भी यूट्यूबर को सर्च कीजिए, ना ही इंस्टाग्राम पर ना ही यूट्यूब पर आपको ये रेसिपी कहीं नहीं मिलेगी। और ये स्पेशली यूपी वालों के यहाँ पर तो हर शादी में होती ही है। और आगे का जो पार्ट है उसको आप थोड़ा स्ट्रेट करके लगाइएगा ताकि वो एक कुल्फ़ी की शेप आए।
इस तरीके से, ये देखिए। इसके बाद आप थोड़ी सी जो इसका मैरिनेशन है, इसकी कोटिंग कर लेंगे और इसको हम अब फ्राई करेंगे। फ्राई हमें इसकी सारी साइड से करना है और याद रखिएगा ये जो हमारे स्टिक हैं, ये थोड़ी सी ऊपर की साइड हो ताकि जब हम टर्न करें तो हमारा हाथ जले नहीं। और फिर भी अगर आपकी ऑयल के अंदर स्टिक चली गई है तो आप चिमटे की हेल्प से इसको रोटेट करते रहिएगा इस तरीके से। और याद रखिएगा आपको एकदम से इसको टर्न नहीं करना है, वरना जो इसका मैरिनेशन है वो आपकी कढ़ाई में चिपक जाएगा। और बहुत अच्छा होगा अगर आपके पास नॉन स्टिक की कढ़ाई है। नॉन स्टिक पैन में आप इसको फ्राई कीजिएगा तो ये बिल्कुल नीचे नहीं लगेगा। ये देखिए इसका कितना अच्छा कलर आ रहा है। तो हम इस स्टेज पे क्या करेंगे, जो हमारा लेफ़्ट ओवर अंडा था, थोड़ा सा अंडा हम इसके ऊपर लगाएंगे। बहुत ज़्यादा डिप नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा सा लगाएंगे इस तरीके से। और इसके बाद जो वाइट तिल जो आते हैं, ये मार्केट में आपको हर जगह मिल जाएंगे, आपके घर पर भी होंगे, ये हम इसके ऊपर लगा देंगे इस तरीके से। और इसके बाद हम इसको ऐसे घुमाएंगे ताकि <clears throat> जितना एक्सेस इसके ऊपर ये तिल हैं ये सब निकल जाएं। ये देखिए हमारी दोनों कुल्फ़ी बनकर बिल्कुल रेडी हैं। अब हम इसको हम एक बार और फ्राई करेंगे। जब हम तिल लगाएंगे, अंडा लगाएंगे तो हम इसको एक बार और फ्राई करेंगे। वो मैं शूट करना भूल गई थी। और उसके बाद हम इसको बटर से ऊपर से इसके बटर डाल देंगे। याद रखिएगा जब हम अंडा लगाएंगे और तिल लगाएंगे उसके बाद आपको एक मिनट के लिए इसको और फ्राई करना है चारों साइड से, ताकि जो अंडे का कच्चापन है वो निकल जाए और तिल इसके ऊपर चिपक जाए। ये देखिए ये कितना जूसी लग रहा है अंदर से। यकीन मानिए आपको इतना टेस्टी लगेगा कि आप ये कहेंगे ये तो बिल्कुल शादी वाला है। शादी वाला इतना अनहाइजीनिक होता है, पता नहीं कैसे कैसे हाथों से बनता है। ये आप खुद बनाइएगा अपने घर में और मुझे बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और प्लीज़ आप लोग वीडियो देखते हैं लेकिन यार आप लोग लाइक नहीं करते हैं। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thanks for watching.